हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो गाइस, सभी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत अच्छी गुड अपडेट है, जो भी स्टूडेंट AACCC की काउंसलिंग करवा रहे हैं। तो आप जैसे ही AACCC की वेबसाइट पर आओगे, यहाँ पर एक और बार जो वेबसाइट है वो यहाँ पर अपडेट हुई है। जैसे ही आप यूजी काउंसलिंग के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पर कुछ इस टाइप का आपको इंटरफेस यहाँ पर देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर INFORMATION BULLETIN के ऊपर क्लिक करना है। तो मैंने आपसे कल की वीडियो में कहा भी था कि एक या दो दिन के अंदर जो ये INFORMATION BULLETIN है वो यहाँ पर आ जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो, आप सभी के लिए बहुत अच्छी गुड अपडेट है कि जो INFORMATION BULLETIN है एकेडमिक ईयर 2023 के लिए वो यहाँ पर आ गया है। अब आज की वीडियो के अंदर हम ये बात करने वाले हैं कि कौन-कौन से कॉलेजेस को यहाँ पर मान्यता मिली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो INFORMATION BULLETIN 2023 यहाँ पर लिखा हुआ है साफ-साफ, और यहाँ पर आप देख सकते हो AACCC का यहाँ पर पूरा INFORMATION BULLETIN दिया हुआ है। लेकिन आज की वीडियो के अंदर मैं यहाँ पर मेनली आपको कॉलेजेस के बारे में बताने वाला हूँ कि कौन-कौन से कॉलेजेस का यहाँ पर नाम लिखा हुआ आया है। तो मैं एक बार नीचे की साइड आ जाऊंगा, जिसके अंदर मैं आपको पूरा बताऊंगा कि यहाँ पर कौन-कौन से कॉलेजेस के यहाँ पर नाम आए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर लास्ट ही लास्ट में INFORMATION BULLETIN के अंदर यहाँ पर नाम दिए हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो list of government, government aided, central university, national institution, deemed university, Ayurveda, Siddha, Unani, homeopathy, UG institute. तो यहाँ पर लिस्ट दी हुई है एक तरीके से, जो कि NCISM और NCH के द्वारा पब्लिश की हुई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, शुरुआत में तो जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, यानी AQG, जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं BMS के, वो यहाँ पर बता रखे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो ये दो कॉलेज आंध्र प्रदेश के हैं, एक कॉलेज गुवाहाटी आसाम का है, फिर पटना बिहार का है, फिर बेगूसराय का है, फिर इसी तरीके से बिलासपुर रायपुर है, फिर AUTC है, CBPSC है, फिर गुजरात के ये पांच कॉलेजेस हो गए। फिर हरियाणा का यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो नया कॉलेज है बाबा खेतनाथ आयुर्वेदिक कॉलेज महेंद्रगढ़ नारनौल, ये पिछले साल ही खुला था, तो ये भी यहाँ पर इंक्लूड हो गया है। और ये दोनों जो कॉलेजेस थे, श्री कृष्णा आयुर्वेदिक कॉलेज और मारू सिंह, ये पहले से थे ऑलरेडी। और ये जो मारू सिंह जो कॉलेज है ना, ये सिर्फ और सिर्फ लेडीज़ के लिए है, यानी इस कॉलेज के अंदर ओनली गर्ल्स के लिए सीट है। ये कॉलेज जो है वो बॉयज़ के लिए नहीं है। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर देखोगे हिमाचल प्रदेश का एक और कॉलेज है, राजीव गांधी पीजी आयुर्वेदिक कॉलेज पपरोला हिमाचल प्रदेश। फिर जम्मू कश्मीर का भी यहाँ पर न्यू BMS कॉलेज यहाँ पर आ गया है, आप यहाँ पर देख सकते हो। ये कॉलेज जो था ये पिछले साल खुल गया था ऑलरेडी। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो कर्नाटका के यहाँ पर चार कॉलेज हैं, एक बेंगलोर, फिर मैसूर, फिर शिमोगा, फिर बेल्लारी। फिर उसके बाद में आप देखोगे यहाँ पे केरला के तीन कॉलेज। उसके बाद में मध्य प्रदेश के आप देख सकते हो रेवा, ग्वालियर, जबलपुर, उज्जैन, इंदौर, भोपाल, इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हो। फिर बुरहानपुर हो गया यहाँ पर। फिर महाराष्ट्र के जो कॉलेजेस हैं वो है यहाँ पर। पिछले साल एक नया कॉलेज खुला था महाराष्ट्र में, ये बारामती पुणे वाला, वो भी इसके अंदर यहाँ पर इंक्लूड हो गया है। बाकी जलगांव, नांदेड़, उस्मानाबाद, नागपुर, मुंबई और ये बारामती पुणे, ये ऑलरेडी हैं इस लिस्ट के अंदर। फिर ओडिशा के तीन कॉलेज, पुरी, बोलांगीर, गांजम। फिर पुडुचेरी का आप देख सकते हो वापस से एक कॉलेज। फिर पंजाब में पटियाला पंजाब है ही हमारा। फिर यहाँ पर आप देख सकते हो राजस्थान के कॉलेजेस। तो सारे स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट है, मेनली राजस्थान के स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत अच्छी खबर है, बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है कि यहाँ पर राजस्थान के अंदर जो ये छह नए गवर्नमेंट कॉलेजेस यहाँ पर जो खुलने वाले थे उनको यहाँ पर फाइनली परमिशन आ गई है। Congratulations all of you students कि यहाँ पर जो छह कॉलेजेस हैं वो राजस्थान में यहाँ पर खुल गए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो ये उदयपुर का कॉलेज तो पहले से ही था, जोधपुर का भी पहले से ही था। यहाँ पर एक कॉलेज भरतपुर में खुला है, एक कॉलेज केकरी अजमेर में खुला है, एक कॉलेज जयपुर में खुला है, ये पिछले साल ही आ गया था जयपुर वाला कॉलेज। फिर उसके बाद में एक कॉलेज यहाँ पर कोटा में आया है, एक कॉलेज सीकर में आया है और एक कॉलेज बीकानेर में आया है। इस चीज को लेकर मैंने आज से दो साल पहले भी कहा था कि राजस्थान के अंदर कॉलेजेस आने वाले हैं और पिछले साल ही कॉलेजेस ये आ जाते, लेकिन किसी कारणवश कॉलेजों का काम पूरा नहीं हुआ था। इस वजह से सिर्फ और सिर्फ राजस्थान का जो जयपुर वाला कॉलेज था वो आया था सिर्फ और सिर्फ। तो जो स्टूडेंट्स को बहुत बेसब्री से इंतजार था कि राजस्थान के अंदर हर साल कट ऑफ बहुत हाई रहती है, लगभग 540 से 530 कट ऑफ रहती है, तो इस साल वो जो कट ऑफ है वो 101% डाउन होगी यहाँ पर। तो बहुत एक अच्छी खबर है राजस्थान के स्टूडेंट्स के लिए। और जो स्टूडेंट्स ऑल इंडिया काउंसलिंग भी करवाएंगे, जो नॉर्थ साइड के स्टूडेंट हैं उन्हें मजबूरी में साउथ साइड जाना पड़ता है, तो उनके लिए भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है राजस्थान में कॉलेज लेने का, क्योंकि छह कॉलेज खुलना बहुत बड़ी बात होती है यहाँ पर। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो तमिलनाडु के अंदर भी कॉलेज खुला है। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो तमिलनाडु का एक कॉलेज है, तेलंगाना का है, फिर वापस एक और तेलंगाना का कॉलेज है। फिर उसके बाद में ये आठ यूपी के कॉलेज हैं, तीन उत्तराखंड के कॉलेज है, एक वेस्ट बंगाल का कॉलेज है और फिर कर्नाटका के कॉलेजेस हैं। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो एडेड कॉलेजेस के बारे में ये पूरी लिस्ट है। ये जो पूरी लिस्ट और पूरा INFORMATION BULLETIN है वो मैं डाल दूंगा मेरे Telegram channel at the rate being doctor NEET के ऊपर, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जाकर आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, या आप टेलीग्राम पे सीधा सर्च करो BEING DOCTOR NEET, वहां पर आपको सारी लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहेगी काउंसलिंग के रिगार्डिंग। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर डीम्ड यूनिवर्सिटी देख सकते हो, तो डीम्ड यूनिवर्सिटी के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हो वर्धा है, नवी मुंबई है, डीवाई पाटिल है पुणे का, फिर उसके बाद में भारतीय विद्यापीठ है, फिर केरला के अंदर अमृता है, योनप्पा है, केएलई है, शुभ-, सुमनदीप है। उसके बाद में तमिलनाडु का एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है। उसके बाद में अगर मैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की बात करूँ तो यहाँ पर पांच सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। गोवा की है एक तो ए आई आई गोवा, फिर I T R A Jamnagar है, फिर एन ई आई ए शिलोंग है, फिर एन आई ए जयपुर है, फिर बी एच यू है। इसी तरीके से होम्योपैथी के भी यहाँ पर सारे कॉलेजेस दे रखे हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो। बी आर सुर है, नेहरू होम्योपैथिक है, ये जो पूरी लिस्ट है वो मैं अपलोड कर दूंगा, बाकी आप वीडियो पोस्ट करके भी यहाँ पर देख सकते हो। यूपी के भी सारे कॉलेजेस हैं यहाँ पर, वेस्ट बंगाल के भी हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे यहाँ पर देख सकते हो गुजरात के भी कॉलेजेस हैं, केरला के भी हैं, मेघालय के भी हैं, डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ भी यहाँ पर है पूरी पूरी। फिर उसके बाद में अगर आप यूनानी के अंदर आओगे तो यूनानी के अंदर भी आपको कॉलेजेस यहाँ पर देखने को मिलेंगे, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट एडेड। फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी तो पिछले साल भी एक ही थी, एएमयू। उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो डीम्ड यूनिवर्सिटी जामिया हमदर्द है। और यहाँ पर एक और अच्छी गुड न्यूज़ है, जो भी स्टूडेंट्स BSMS की काउंसलिंग कराएंगे, यहाँ पर एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी खुली है, national institution of Siddha, GST road, Tamil Nadu. ये जो कॉलेज है तमिलनाडु के अंदर खुला है, एक और सेंट्रल यूनिवर्सिटी खुली है सिद्धा की। तो एक बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है। दो कॉलेजेस जो थे ये, ये ऑलरेडी पहले से ही प्रेजेंट थे, लेकिन एक और कॉलेज यहाँ पर सेंट्रल यूनिवर्सिटी खुली है। तो इस साल बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है सारे स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो कॉलेजेस की संख्या है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुई है। होम्योपैथी के अंदर भी यहाँ पर देखो, ये जलगांव वाला कॉलेज था महाराष्ट्र का, ये भी इंक्रीज हुआ है यहाँ पर। और बाकी के जो कॉलेजेस थे वो ऑलरेडी यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे थे। तो गाइस इस साल वाली जो काउंसलिंग है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है सभी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हो जो कट ऑफ है वो ऑलरेडी बहुत हाई गया है। स्टूडेंट्स के बहुत अच्छे मार्क्स आए हैं, लेकिन मार्क्स अच्छे आने के बावजूद भी जो रैंक है वो बहुत ख़राब आई है। तो स्टूडेंट्स मेरे से यही पूछते रहते हैं कि भैया हम चॉइस फिलिंग कैसे क्या करें, किस प्रकार से हम चॉइस फिलिंग करें। तो आपको अगर चॉइस फिलिंग वगैरह के अंदर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप मेरा BEING DOCTOR APP download करके आप मेरा AYUSH and veterinary counselling guide course ले सकते हो। इसके अंदर मैं आपको प्रीवियस ईयर की कट ऑफ, कौन से कॉलेज का कितना फीस है, twenty four into seven support system मेरी टीम की तरफ से, चॉइस फिलिंग के अंदर आपको पूरी मदद करी जाती है। और जो आपकी चॉइस फिलिंग होगी वो खुद मैं बताऊंगा आपको। और अगर आपको किसी भी प्रकार की क्वेरी रहे तो आप मेरे नंबरों पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। फिर उसके बाद में गाइज मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, आपको मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ फ्री गाइडेंस फॉर्म आपको भर लेना है। इसके अंदर आपको कुछ नहीं, आपको अपना नाम, अपने मार्क्स वगैरह और जहाँ के आप रहने वाले हो वो आपको फिलअप करके रख लेना है। और मेरी जो काउंसलिंग टीम होगी वो आपको काउंसलिंग के लिए आपको कॉल करेगी। और अगर आपको पर्सनलाइज्ड काउंसलिंग चाहिए तो आप मेरा कोर्स जाकर खरीद सकते हो गाइस। I hope guys ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी और ये सारे स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत अच्छी गुड अपडेट है। और जो भी स्टूडेंट्स ये चाहते हैं कि मैं INFORMATION BULLETIN भी पूरा समझाऊं, जैसे मैंने आज लिस्ट ऑफ कॉलेजेस समझाई है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। उसके ऊपर भी मैं जल्दी से एक वीडियो ले आऊँगा कल या परसों, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा वो भी आप कमेंट सेक्शन में बताइए। Thank you दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।